कॉर्वर्स OS का एक लेटिस्ट अपडेट हमारे Poco के X2 डिवाइस के लिए आ चुका है जो कि 16 का सेंटोरी अपडेट है और इसे फिलाल मैं वन डे से यूज भी कर रहा हूँ तो यहाँ पर काफी कुछ पहले से इंप्रूब किया गया है फिक्स किया गया है और यह काफी जड़ा usable भी हो गया है क्योंकि यहाँ पे मैंने gameplay भी किया है साथ साथ Antutu और यहाँ पे जो CPU ट्रोटलिंग वगेरा भी मैंने चिक कर रखा है तो इस तरे लेटिड मैं आपको यहाँ पे सारी जनकारी देने वाला हूँ और यह एक 16 अपडेट है जो कि सैंटोरी का ओफिसियल है जहाँ पे आपको मेंटेनर का नेम भी देखनी को मिलता है मैं अभी 6-0 variant यूज कर रहा हूँ जिसमें मैं 5 का latest security patch दिया गया है और सिक्मा का करनल यूज किया गया है security की नजल में यहाँ पे Linux enforcing है तो यह काफी अच्छा है यहाँ पे मैं 11 का इसका build date दिखनी को मिलता है जो कि बिल्कुल ही latest है और जब से यह आया है आप लोग के बार बार कमेंट आया ठेक इसका review चाहिए तो भाई बहुत सारे roam है तो time लगता है सभी को test करना पड़ता है और इससे regarding मैंने एक अपनी community tab पे post भी किया था आपने चिक किया होगा तो आपको पता होगा ठीक है आगे बढ़ते हैं तो य different try किया जाए तो अगर आपको पसंद आता है तो आप इनेवल कर सकते हो नहीं तो आप ignore कर सकते हो चुकि इससे हलका सा phone slow feel होने लगता है मुझे personally लेकिन बहुत सारे videos को animation काफी जड़ा पसंद आता है यहाँ पर आप देखोगे कि हमारा जो apps lock है यह अब add हो चुका है जो क यहाँ पर आपको आइकन तो चेंज करने का option मिलता ही है लेकिन hide apps का भी features अब आप यहाँ पर मिल जाता है यानि आप launcher से app को hide कर सकते हो और system से उसे lock भी कर सकते हो यानि आपको यहाँ पर full protection देखनी को मिलेगा जो कि काफी ज़्यादा सही है और आपके काफी ज़्यादा क काम भी आने वाला है अगर आप lock वगएरा ज़्यादा यूज करते हो साथ से यहाँ पर आपको मिल जाता है sound के profile में हुआ ही MI sound enhancer वगएरा जोकि हमेशा से मिलता हुआ आया है तो यह अच्छे से काम करता है आगे आते हैं display के अंदर आपको देखनी को मिलता है dark mood वगएरा और यहाँ पर clock में कुछ नए option यहाँ पर add किये गए हैं तो आपको clock के layout डिखनी को मिल रहे होंगे यहाँ पर oneplus का है minimalist का है minimal का है और बहुत सारे options वगएरा देखनी को मिलते हैं तो जो भी आपको clock अच्छे लगते हैं वो आप यहाँ पर use कर सकते हो और इसका always on screen है इसम ज्यादा देखनी को मिलेगा तो आपको कहीं न कहीं compromise तो करना पड़ेगा ही पड़ेगा यहाँ पर आप देखे तो वही सारे common option मिल जाएंगे और refresh rate का option भी आपको मिलता है जो कि 60, 90 और 120 पर set है और battery का 50 और 60 ही देखनी को यहाँ पर मिलता है बैक चलते हैं यहाँ पर तो आपको देखनी को मिल जाएगा इसका layout जो कि पिछले ही update में change हो गया था जहाँ पर इसका खुद का customization और theme store देखनी को मिलता है तो इसमें भी कुछ-कुछ नए features वगरा add किये गए हैं अगर चैनलों की बात करें तो यह आप देख से तो यहाँ पर चैनलों आपको नजल आ add किया गया है यानि अगर हम screen shoot यहाँ पर longer click करते हैं तो full page का आप यहाँ पर ले पाओगे जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो यह भी काफी अच्छा features है काफी ज़्यादा काम आने वाला है तो यह आपको यहाँ पर देखनी को मिल जाएगा साथ साथ यहाँ पर जो add info यहाँ पर देखनी को मिलेगा साथ साथ यहाँ पर update किया गया qs tint वगेरा अगर आप इसे on कर दोगे ना तो यह जो qs का look up देख पारे हो यह कुछ इस तरीके से हो जाता है जबकि by default बिल्कुल simple रहेगा जो कि मैं आगया आपको यहाँ पर show कर दूँगा यहाँ पर bring back कर दिया गया है Bluetooth के output वगएरा को volume panels वगएरा को यहाँ पर कुछ fix किया गया है brightness slider के अंदर doge के अंदर always on काम नहीं कर रहा था उसे fix कर दिया गया है apps lock जो कि मैंने आपको बताया apps hide वह भी मैंने बता दिया है यहाँ पर apps lock को USB से लिया गया है यहाँ पर reduce किया गया frequency वगएरा को यहाँ पर bright back outer display settings वगएरा add कर दिया गया है so memory usage app info वगएरा आपको देखनी को मिल जाएगा यहाँ पर bring back GCC देखनी को मिल जाता है और कुछ और improve किया गया है fix किया गया है Google के fonts वगएरा भी add कर दिया गया है तो कुछ इस तरीकी से आपको chain lock देखनी को मिलता है तो चलिए अपडेट में नहीं था तो यह इसे एक unique सा different सा look देता है जैसा कि आप यहाँ पर देखते हो लॉक स्क्रीन, M.I.C. और gesture वगएरा तो आपको याद होगा जो हम study करते थे fair वगएरा तो वहाँ पर जब भी कोई heading आता है उसे काफी colorful और beautiful कभी-कभी बनाते थे कुछ लोग नहीं तो यह कुछ उसी तरीके से है जो देखनी को मिलता है तो बिल्कुल ही आपको आखों में सामने सामने बीच भी दिखाई देगा जाओकि बाके customer में तो side में ही लिखावा मिलता है तो same to same दिखाई देता है बट इसमें बीच में है तो थोड़ा सा different look देता है और बिल इसका animation style जहां पर मैंने सब कुछ को बदल रखा है जिससे बसे मुझे पूरा change देखनी को मिल रहा है तो आप दिख पा रहे हो अगर आपको same change चाहिए तो जो भी setting आपको यहां पर दिखाई दे रहेना उसे आपको apply कर लेना है उसके बाद आपको यह सारी change देखनी को मिल जाएगा यहां पर आपको network का traffic meter देखनी को मिलता है clock के कुछ options वगेरा यहां पर है जो कि पहले से इंप्रूब किया गया है कुछ fonts वगेरा add किया गया है जो कि मैंने आपको change log में so किया था back चलते है तो आपको battery optimization का option मिलता है जहां पर battery and styles वगेरा में आप जो चाहो custom कर स है जो इस तरीकी साब को layout सो गया देखनी को मिलते हैं जो कि आप on and off कर सकते हो button के अंदर आपको online wake up का ही option देखनी को मिलता है तो कुछ इस तरीकी से customization देखनी को मिलेगा लेकिन वहें पर हम अपने three main store की बात करें जो कि इसका खुद का है यहां पर color अपने merchant साख change कर सकत हो साथ से यहां पर fonts के type बगर आपको देखनी को मिल जाएंगे जहां पर कई सारे options यहां पर add हो चुके है आइकन से भी कई सारे बट मुझे खास कर trade drop और default पसंद आता है उसका round corner यहां पर करने के बाद बिल्कुल यह आपको different सा look देखनी को मिल जाएगा तो मैं आपको प प्रो करता हूं तो यह भी है जो हमारा control center वगरा सब कुछ round round डेखनी को मिल रहा है तो इसे आप यहां पर custom कर सकते हो अपने merging सार्ग जैसा आपको अच्छा लगता है यह चीज मुझे यहां पर काफ यदास सही लगा वहीं पर आपको switch का style डेखनी को मिलता है on and off का और आपको यहां पर देखनी को मिल जाएगा themes के option जिसमें कई सारे option दिये गए है तो जो भी आपको चाहिए वो आप यहां पर यूज कर सकते हो और आप यहां पर देख पाऊए कि बिल्कुल ही transparent हो गया है जब भी मैंने यहां पर corvus का apply किया है तो तो अगर आपको यह लेकिं यहां पर कुछ जाद ही है extra behavior या नाटक कर रहा है बारवा settings हो गया उपिन हो जा रहा है जबकि ऐसा बाकी में नहीं होता है यहां पर round corner जो कि मैंने काफी जड़ा large कर रखा है अगर मैं इसे default पर करता हूँ तो देख सकते हो फिर से यह शूरू हो गया अपना नाट लगा और मुझे याद है कि जब मैं Samsung Galaxy Note 9 यूच कर रहा था तो उसमें भी कुछ इस तरीके से देखनी को मिलता था और कभी-कभी lock screen पर यहां fade out होता हुआ red दिखाई देता है जो कि एक काफी amazing सा EOD को है जो color provide करता है तो यह चीज मुझे काफी पसंद आया यहां पर आप यहां पर benefits ले पाऊगे कोई भी दिक्कत आपको NX related नहीं आने वाला है by default हमारा जो placed होड़े यह certified टेखनी को नहीं मिलता है तो पहले आपको इसे fix करना पड़ेगा तब ही जाके आप banking के app यूच कर पाऊगे और एक और यहां पर कमी देखनी को मिलता है अगर आपको चाह करोगे तो आपको 11 देखनी को मिलेगा लेकिन अगर आप डायेट स्विच कर रहे हो किसी custom home से इस पे तो आपको यहां पर L3 ही देखनी को मिलेगा तो यहां तो आप vendor यह उच कर लो MIUI का Android 10 का यहां पर डायक मी UI को ही flash कर लो यहां पर अगर रहे बात Untoodoo का कि क्या हमें दे देखनी को मिला जो कि काफी ज़्यादा बेटर था और performance की काफी इंप्रूब था अब आते कुछ standby और बाके दर चीजों के ऊपर ठीक है तो सुरू से शुरू आत करते हैं यहां पर थोड़ा स्लो चार्जिंग दिखनी को मिलेगा जब आप चार्ज कनेक्ट करोगे तो बैटरी के ऊपर तो आप देखते हो थ्री आर्स पहले डिस्कनेक्ट किया गया 54 मिनिट का चार्जिंग है और 80% का बैटरी परसेंट है उसका बार्निंग में मग जब चेक कर टाउन 10 आर्स कंप्रीट होने पर तो 80% का 80% हमें बैटरी देखनी को मिलता है तो यहां पर जो इस तरीकी से देखनी को मिलता है दुबारा मैंने जो इसे CPU ट्रोटल चेक किया तो 83 ही है तो यहां पर ट्रोटल थोड़ा देखनी को मिलता है कोर्वस गेमिंग के नाम से पॉप्लर तो है बट यहां पर अभी कुछ उस तरीकी से रिजल्ट हमें देखनी को नहीं मिल रहा ह जैसा कि हमें यहाँ पे मिलना चाहिए था साथ से यहाँ पर समूधने तो मुझे ठीक ठाक लगा है लेकिन जब आप हैवे टास्क करोगे तो थो वो दिक्कत आ जाएगा बाके इस गार ऑख और र लेक पर ऑपसन दो को मिलते ही है और यहाँ पर प्रफॉमेंस अच्छी ना होने के बावजूद भी जो यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डिंग हमें मिलता है वो काफी अच्छा मिल जाता है यानि screen recording में मुझे lag देखनी को नहीं मिला है, यह अच्छे से काम कर रहा है, तो आप यहाँ पर देख पारे हो slide काफी अच्छा हो रहा है, setting भी काफी अच्छे तरीके से on-off यहाँ पर हो जा रहा है, और यहाँ पर आप देख पारे हैं कभी यह transparent हो कर रहा है, कभी black हो जा र तो जब इतना ज्यादा आपको CPU ट्रोटल देखनी को मिलता है, चोटे मुठे इसूद देखनी को मिलते हैं, तो जायर सी बात है कि यहाँ पर gaming आपको अच्छा नहीं मिलने वाला है, जितना अच्छा आपको Corvus में पहले मिलता होगा, तो यहाँ पर आपको काफी कुछ compromise क यहाँ पर नहीं मिलेगा, और यहाँ पर जब भी आप theme वगरा change करोगे, तो volume bar का जो style है, यह भी बदल जाता है, अभी कुछ time पहले कुछ different हा, अभी कुछ different हो चुका है, तो आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे next वीडियो में, इसी तरह के interesting topic के साथ, वीडियो को सब्सक्राइब करना न बोले, तो clock speed वगर आपको दिखाई दे रहा, टाटा भाए भाए